नमस्कार दोस्तों मैं हूँ चेतिन पटेल और आप देख रहे हैं हमाई YouTube चनल ओनलाइन त्रिक्स नौफर्स दोस्तों आज मैं आपको बताना वहलो एक बेस्ट एप्लिकेशन के बारे में जिसकी मदर्द से आप किसी भी एप्लिकेशन को लॉग कर सकते हैं तो आपको मैं ब आपको डाउड कर सकते हैं तो सीधे एप्लिकेशन को उपन करेंगे तो हमने यहां पर एप लॉक में जाना है और सीधे एप्लिकेशन को उपन करेंगे तो हमें यहां पर एक पास्वार जनरेट करने पड़ेगा तो यहां पर एक मास्टर पीन हम लोग जनरेट करेंगे तो तो हम लोग यहाँ पर टाइप करेंगे 2580, आप कुछ भी रख सकते हैं, मैंने यहाँ पर 2580 रखा है, वापिस क्लिक करेंगे, और यहाँ से fingerprint भी add कर सकते हैं, तो यहाँ पर yes कर दीजिए, और उसके बाद यहाँ पर आपको plus all icon पर जाना है, और यहाँ से gallery से जो भी application को lock करन होँगा, आप चाहिए तो एक साथ सभी application को lock कर सकते हो, मगर आप manually करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से single click कर सकते हो, तो इसके बाद हमें यहाँ यहाँ पर बापीस बैग जाना है, और यहाँ पर permission को allow करना है, तो यहाँ पर permission को allow करेंगे, ok button पर click करेंगे, allow पर click करेंगे, तो हमारी application यहाँ पर lock हो चुकी है, unlock के लिए यहाँ पर unlock option है, यहाँ से आप lock कर सकते हैं, तो यहाँ सारी service all start हो चुकी है, back जाएंगे, और यहाँ पर application पर click करेंगे, तो यहाँ पर आपको fingerprint पूछा जाएगा, तो आप यहाँ से directly fingerprint टाल के application को open कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से password पर भी जा सकते, तो आप यहाँ से password भी लगा सकते, तो यहाँ पर password लगा के भी open कर सकते हैं application को, तो आपको simple on करके plus वाल आइकन पर click करके उसको add कर लेना है, तो जैसे हमने यहाँ पर Google Chrome को on कर लिया है, आप इस back जाएंगे, और यहाँ पर Google Chrome पर click करेंगे, त तो हमारी Google Chrome यहाँ पर open हो जाएगा, तो इसी पकर आप application को log कर सकते, secure कर सकते, तो दोस्तों आपको यह application कैसे लगी, आप हमें कमेंट करके बता सकते, आपको application अच्छी लगी, तो प्लिस लाइक कीजिए, शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राब क अच्छी क्योंकि एसी लिस में आपको लातेता हूँ, तो दोस्तों नेक्स दो आपस में लेंगे छेहिन पने मात रहा हूं